नवलगढ में पहली बार खिला कमल, बीजेपी के विक्रम जाखल ने जीत दर्ज की। सीएम सलाहकार डॉक्टर राजकुमार शर्मा चुनाव हारे। जाखल ने जीत के बाद कहा, भ्रष्टाचार और गुंडा राज को करेंगे खत्म। नवलगढ़ विधानसभा में उन्नीस सौ बावन के बाद पहली बार कमल का फूल खिला है। यहां पर भाजपा प्रत्याशी विक्रम जाखल ने सीएम सलाहकार डॉक्टर राजकुमार शर्मा को चुनाव हराया है। जीत के बाद विक्रम जाखल के समर्थकों में खुशी देखी गई। भाजपा के विक्रम सिंह जाखल तेईस हजार एक सौ अस्सी मतों से विजयी हुए, जिनको एक लाख बारह हजार सैंतीस मत प्राप्त हुए हैं। वहीं बहुजन समाज पार्टी के गुलाम नबी को एक हजार बहत्तर, इंडियन नेशनल कांग्रेस के डॉक्टर राजकुमार शर्मा को अट्ठासी हजार आठ सौ संतावन, आम आदमी पार्टी के विजेंद्र सिंह को एक हजार दो सौ साठ, राइट टू रिकॉल पार्टी के करमेंदु शिशिर पांडे को एक सौ बावन, आज़ाद समाज पार्टी कांशीराम के बुधराम को चार सौ चौंसठ, राष्ट्रीय जनक्रांति पार्टी के सुभाष को नब्बे, निर्दलीय अशोक कुमार को अस्सी, निर्दलीय असलम खान को छिहत्तर, निर्दलीय तेज कुमार को एक सौ अठारह, निर्दलीय प्रमोद कुमार को दो सौ बानवे, निर्दलीय शिवनाथ सिंह को एक हजार चौदह एवं निर्दलीय संजय को सात सौ बासठ मत मिले। वहीं नोटा पर एक हजार तीन सौ बावन मत प्राप्त हुए।
शानदार जीत नवलगढ़ की जनता की है। नवलगढ़ की जनता धन्यवाद की पात्र है और जनता ने ही मिलकर चुनाव लड़ा है। पहली बार उन्नीस सौ बावन से लेकर आज तक कभी कमल नहीं खिला, जो अब खिला है वो सब जो जनता ने आशीर्वाद दिया है, निश्चित रूप से परिवर्तन का, भ्रष्टाचार और गुंडाराज को खत्म करने का और बदराना जोड़ को बचाने का। मुख्य रूप से प्राथमिकता विकास की रहेगी और बदराना जोड़ नहीं छोड़ेंगे कोई भी हालात में।